हेलो दोस्तों, welcome to onlyias। Date है आज की 2 December 2022 एंड आप सभी का स्वागत है आज के Editorial Discussion में। देखिए, आज हम टोटल तीन मुद्दे डिस्कस करने वाले हैं। पहला होगा हमारा मुद्दा संबंधित रोड सेफ्टी से, कि रोड सेफ्टी का ना क्या रिलेशन है हमारे Environment कंजर्वेशन के साथ, इसको समझने की कोशिश करेंगे। दूसरा, हम ना कुछ डेटा देखेंगे कि किस तरह से ग्लोबली हम देख रहे हैं कंपनीज अपने जो वहाँ पे वर्कर्स हैं उनको निकाल रही हैं, एक तरह का Layoff हो रहा है, इसका क्या इंपैक्ट हो रहा है, क्या इनके नंबर्स हैं, तो इसको समझने की कोशिश करेंगे। तीसरा कंपोनेंट होगा हमारा जीएम प्लांट्स के ऊपर, ठीक है, जो GM Crops होती हैं उनके बारे में समझने की कोशिश करेंगे, इनके क्या कंसर्न्स होते हैं, राइट। धारा मस्टर्ड के बारे में आपने सुना होगा, तो वो भी थोड़ा डिस्कस करने की यहाँ पे आज हम कोशिश करेंगे। पर उससे पहले आज की कोट ऑफ the day. आज की कोट ऑफ द डे है बाय स्वामी विवेकानंद जी। देखिए, इनकी ये कोट कह रही है, every work has to pass through hundreds of difficulties before succeeding, those that will persevere will see the light sooner or later. देखिए, काफ़ी सारे ऐसे सिचुएशन आती हैं जब हमें ना बहुत सारी डिफिकल्टीज देखने को मिलती हैं, पर अगर हम उन डिफिकल्टीज को ओवरकम करने की कोशिश करते हैं, कंसिस्टेंटली उसकी तरफ वर्क करते रहते हैं, तो हो सकता है कि कई बार हमारा रिजल्ट डिले ज़रूर हो जाए, पर कभी हम उसमें हारेंगे नहीं, ठीक है ना। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं आपको कुछ एग्जाम्पल देता हूँ। आप जानते हो दशरथ मांझी के बारे में सुना होगा, I am very sure कहीं मूवीज भी देखी होंगी इसके रिगार्डिंग। तो देखो, इन्होंने ना कितना ज़्यादा फोकस किया अपने काम के ऊपर, कई साल उसके ऊपर मेहनत करी ताकि वो पहाड़ को काट पाएँ एंड अकॉर्डिंगली एक आसानी से सड़क बना पाएँ उसके ऊपर, ठीक है ना। तो ये क्या था, परसीवरेंस का एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल था। उसी तरह से देखो राजा राम मोहन रॉय, इन्होंने भी बहुत सारा परसिवरेंस किया अपनी लाइफ के अंदर ताकि ये सती को जो इशू था उसके अगेंस्ट अपनी फाइट को कंटिन्यू रख पाएँ। बहुत सारे लोगों से इनको क्रिटिसिज्म भी फेस करना पड़ा, पर तब भी इवन विद दोज डिफिकल्टीज उन्होंने उन्होंने परसिवरेंस को कंटिन्यू किया। उसी के साथ मैं आपको कुछ अपने कंट्रीज का एग्जाम्पल देता हूँ। देखिए, जापान का आप एग्जाम्पल समझने की कोशिश कीजिएगा। वर्ल्ड वॉर टू के अंदर आप जानते हो हिरोशिमा, नागासाकी, ये सारे इंसिडेंट्स हुए, राइट। पर जापान ने उसके बाद अपने आप को कितने तेज़ी से रीबिल्ड किया, ये क्या दिखाता है, अपने आप को वापस रीबिल्ड करने की कैपेसिटी, एक तरह की रेजिलियंस दिखाता है, एक तरह का परसिवरेंस दिखाता है। सिमिलरली आप इसराइल का एग्जाम्पल देख सकते हो। देखो, इसराइल के अगर आप थोड़े नेबरहुड में जाओगे ना तो आपको देखने को मिलेगा कि बहुत ही हॉस्टाइल नेबर्स हैं यहाँ पर। स्टार्टिंग फ्रॉम 1948 और उसके बाद 1967 वॉर या अलग अलग टाइम्स के ऊपर डिफरेंट वॉर्स होती रही हैं, बट इसराइल ने अपने आप को बहुत ही स्ट्रॉन्ग किया है even with those all those difficulties. तो अगर आपको डिफिकल्टी से सक्सीड होना है तो वो उसका तरीका क्या है, कंटिन्यूअस स्ट्रगल, ठीक है ना, वही आपको अपने गोल तक लेके जाएगी। आप देखो बुद्ध का एग्जाम्पल देख सकते हो, महात्मा बुद्ध का।
ठीक है ना। इन्होंने भी अपनी लाइफ के अंदर जो बोधि ट्री के अंदर इनको एनलाइटनमेंट मिली वो आप जानते हो किस तरह से मिली। डॉक्टर कलाम का, ठीक है, अब्दुल कलाम जी की कल हमने कोट भी देखी थी, तो डॉक्टर कलाम जी ने भी देखो बहुत बार जब ये स्पेस रॉकेट की बात हो रही थी तो काफ़ी बार लॉन्च फेल भी हुए, पर तब भी इन्होंने अपने अपने हार्ड वर्क को उस डायरेक्शन में कंटिन्यू किया। तो ये क्या क्लियरली शो करता है कि अगर हमें भी अपनी लाइफ के अंदर सक्सीड होना है ना, तो perseverance is the only way, अपने आप को हार्ड वर्क से ही आपको जाना पड़ेगा। नेल्सन मंडेला एक, एक बहुत अच्छे एग्जाम्पल हो जाते हैं, ठीक है ना। लाइफ में बहुत सारी दिक्कतें आई, पर इन्होंने अपनी जो जर्नी थी अपार्थाइड के अगेंस्ट जो इनका स्ट्रगल था उसको अपने आप को वहाँ पर इन्होंने कंटिन्यू किया। तो हमारी लाइफ के अंदर भी ना कई बार हो सकता है कि हमारी लाइफ के अंदर हमें कुछ फेलियर्स हो गए, कुछ तरह के सेटबैक्स हो गए, ये हमारी ज़िंदगी के अंदर आ सकते हैं, दिस इज़ वेरी नॉर्मल। पर उस सेटबैक के साथ हम क्या रिस्पॉन्ड करते हैं वो डिटर्मिन करता है कि हम आने वाले फ्यूचर के अंदर किस डायरेक्शन में जाएंगे, क्या हम एक सक्सेसफुल पर्सन बनेंगे या फिर लाइफ के अंदर इन सेटबैक्स को हम अपने आप को ओवरकम नहीं कर पाएंगे। दोनों की डिसीजन आपके हाथ में ही होता है, ठीक है ना। तो अपनी लाइफ के अंदर भी इसको इंप्लीमेंट करना है। बाकी मैंने आपको जो बहुत सारे एग्जांपल्स दिए वो तो आपको शो ही कर रहे हैं कि किस तरह से अगर आपका हार्डवर्क कंसिस्टेंट रहेगा तो आप अपनी लाइफ के अंदर सूनर और लेटर उस लाइट को ज़रूर देखोगे, ठीक है जी। देखिए हमारा जो पहला आर्टिकल है वो है safer roads for a greener more sustainable environment, और इसको आप GS Paper 3 के इंफ्रास्ट्रक्चर रोड्स वाले कंपोनेंट के साथ रिलेट कर सकते हो। देखिए अक्सर हम बात करते हैं रोड सेफ्टी की, राइट, और रोड सेफ्टी के साथ ना यहाँ पर राइटर ने इन्वायरमेंट के साथ एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग लिंकेज दिखाया है। मैं समझाता हूँ कैसे। देखिए अगर आप 2021 में नोटिस करोगे ना तो नियरली 4 लाख हमें इंडिया के अंदर क्रैश देखने को मिले हैं, ठीक है। गाड़ियों का एक क्रैश हो जाना आप सभी जानते हो इस चीज़ के बारे में। अब देखो ये जो भी व्हीकल्स होते हैं इनके अंदर कोई ना कोई टॉक्सिक मेटल्स तो मिलते ही मिलते हैं, ठीक है ना। जैसे फॉर एग्जांपल इसके लिए लेड चाहिए होता है, मरकरी, कैडमियम, इस तरह की चीज़ें। अब ये जितने भी मेटल्स हैं ये सारे के सारे क्या हैं, हमारे इन्वायरमेंट के लिए बहुत ही हानिकारक है। जैसे देखो मान लो इन दो गाड़ियों के बीच में टक्कर हुई ना, तो यहाँ पर आपको बहुत सारा तेल देखने को मिलेगा, कुछ इतना कुछ लीकेज यहाँ पे देखने को मिल जाती है। ये सारे क्या कर रहे हैं, हमारे इन्वायरमेंट को नेगेटिवली इंपैक्ट कर रहे हैं। तो जब गाड़ी बनती है तब भी कुछ ना कुछ नेगेटिव इंपैक्ट आता है, जब गाड़ी चल रही होती है तब भी कुछ एयर पोल्यूशन या और तरह के पोल्यूशन होते हैं, जब क्रैश हो जाता है तब भी कुछ ना कुछ इस तरह की दिक्कतें आती हैं। तो यहाँ पर राइटर यही बात कर रहे हैं कि हमें गाड़ियों के साथ ना जो इन्वायरमेंट है बहुत ही क्लोज लिंकेज है, तो इसको हमें मैनेज करने की ज़रूरत है। अब देखो जब गाड़ी का क्रैश हुआ मान लो, तो हुआ क्या है, कुछ ना कुछ उससे रैकेज एज इन कुछ जो मलबा होता है ना वो मलबा जनरेट हुआ, ठीक है। इसके साथ ही काफ़ी साल के बाद क्या होता है, जो गाड़ी है ना उसकी एक लाइफ होती है कि अच्छा 10 साल चलेगी गाड़ी या 15 साल चलेगी, 15 साल बाद ख़राब हो जाएगी, ठीक है ना। उसी तरह से हमारी गवर्नमेंट ने भी स्क्रैपेज पॉलिसी लेकर आई गई है, पर ये पॉलिसी भी काफ़ी अभी स्टार्टिंग के फेज़ में है, ठीक है। तो राइटर यहाँ पे ये बात कर रहे हैं कि 2025 तक ना नियरली 2 करोड़ से भी ज़्यादा व्हीकल्स इंडिया में ऐसी होंगी जो क्या होंगी, जो जिनकी एंड ऑफ लाइफ हो जाएगी, मतलब उनको हमें ख़त्म, मतलब वो यूज़ नहीं की जा पाएंगी, राइट। तब इस सिचुएशन में होगा क्या, हमारे यहाँ पे बहुत सारा रद्दी माल, जिसको रद्दी बोलते हैं ना जैसे हम, तो यहाँ पर भी उनका मलबा, उनकी रद्दी, वो सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगी। इस तरह से इंडिया के पास आज प्रॉपर पॉलिसी होनी चाहिए, और इंडिया की पॉलिसी है भी नेशनल स्क्रैपेज पॉलिसी, पर अभी बिल्कुल ये स्टार्टिंग स्टेज के अंदर है, तो इसको भी हमें और अच्छे से काम करने की ज़रूरत है। देखो मैं अगर आपको थोड़ा सा पॉलिसी के बारे में बताऊँ ना, तो अगर आप जब पुराना व्हीकल को स्क्रैप करते हो तब आपको एक तरह का वहाँ पर क्या दिया जाएगा, सर्टिफिकेट। और जब आप नई गाड़ी लेने जाओगे ना, तो अगर आप उनको ये सर्टिफिकेट दिखाओगे कि हाँ जी मैंने पुरानी गाड़ी को स्क्रैप कर दिया हुआ है, तो आपको ना बहुत सारे बेनिफिट्स मिलेंगे। जैसे कि जब आप रजिस्ट्रेशन, उसकी रजिस्ट्रेशन के लिए आपको पैसे कम पे करने पड़ेंगे, ठीक है, रोड टैक्स के अंदर आपको कुछ बेनिफिट्स मिल जाएंगे। उसी तरह से आपको और भी चीज़ें यहाँ पे बेनिफिट्स यहाँ पे प्रोवाइड किए जाएंगे इस पॉलिसी के अंदर, ठीक है। तो ये सारे चीज़ें हेल्प कर सकती हैं हमारे यहाँ एनवायरनमेंट के साथ जो कंसर्न्स हैं, बट अभी ये जो पॉलिसी है बिल्कुल स्टार्टिंग फेज में है, तो अभी भी इंडिया को काफ़ी इस डायरेक्शन में काम करने की ज़रूरत है। देखो जो हमारी आप गाड़ियाँ देखते हो ना, तो बहुत सारी गाड़ियाँ ना उनको डिस्पोज करने का हमें तरीका नहीं आता। जैसे फॉर एग्जांपल आप लोगों में ना अपने घर के आसपास कहीं जगह देखी होंगी जहाँ पर क्या होता है कि गाड़ियाँ जिनकी एज ख़त्म हो चुकी है ना, वो अ, सड़क के इस साइड पे ऊपर कई बार ना वहाँ पे पड़ी रहती हैं कई सालों सालों तक, ठीक है ना। बेसिकली एक भूमि का एक क्षेत्र होता है जहाँ पर बहुत सारा लार्ज अमाउंट ऑफ ना वेस्ट मटेरियल वहाँ पे बरी कर दिया जाता है, ऐसी कुछ लैंडफिल्स हो गया। तो हमारी रिसाइकलिंग का जो प्रोसेस है वो ज़्यादा अच्छा नहीं है। अब इन एरियाज पे देखो, यहाँ पर जैसे ये गाड़ी देख रहे हो, तो इस गाड़ी से बहुत सारी चीज़ें टपकती रहती हैं, ठीक है ना। तो उससे क्या होता है, वाटर पोल्यूशन होने लग जाता है, सॉइल पोल्यूशन होता, होता रहता है कई कई सालों तक। तो पोल्यूशन एक तरह का नहीं है, यहाँ पे हर तरह का पोल्यूशन हो रहा है गाड़ियों से संबंधित, जब वो हम उसके, अ, एंड ऑफ लाइफ स्टेज की तरफ बढ़ रहे होते हैं। अब देखो रोड सेफ्टी और एनवायरनमेंट सस्टेनेबिलिटी का भी ना डायरेक्ट रिलेशन है। कैसे आप समझने की कोशिश करना, जैसे मान लो अगर आप ना गाड़ी बहुत तेज़ चला रहे हो, मान लो आप 100 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से गाड़ी चला रहे हो, तो होगा क्या, ज-, आप जितनी तेज़ी से गाड़ी चलाने की कोशिश कर रहे हो ना, सामने की तरफ से आपको विंड भी उतनी तेज़ी से आ रही है, ठीक है ना, सामने की तरफ से विंड भी एक तरह के रेजिस्टेंस की तरह काम कर रही है। तब आपकी ना जो फ्यूल कंजम्पशन होती है, जब आप तेल को कंज्यूम कर रहे हो, वो तेल का कंजम्पशन बढ़ जाती है। समझ पा रहे हो? अगर मान लो मैं आपको बोलूँ ना कि आप 50 की स्पीड से चला रहे हो गाड़ी वर्सेस आप 100 की स्पीड से गाड़ी चला रहे हो, तो यहाँ पर तेल की खपत आपकी ज़्यादा होगी, यहाँ पर तेल की खपत आपकी कम होगी। तो ये भी एक कंसर्न हुआ, ठीक है। तो यानी कि स्पीडिंग लिमिट हमें हेल्प कर सकती है एनवायरनमेंट सस्टेनेबिलिटी के अंदर। उसी तरह से आप देखो जब गाड़ियां जब कहीं ना कहीं टकरा जाती हैं आपस में, उसके पीछे का एक मेन कारण क्या होता है, ओवर स्पीडिंग। जब लोग बहुत तेज़ी से ड्राइव करते हैं तो अक्सर क्या होता है, गाड़ियों तब हमें डेथ्स देखने को मिलती हैं, ठीक है ना, आपस में गाड़ियां टकराती हैं और डेथ देखने को मिलती है। और यही एक नेगेटिवली हमारे एनवायरनमेंट सस्टेनेबिलिटी के ऊपर भी हो गया। जैसे एग्जाम्पल समझते हैं, 2020 का राइटर ने यहाँ पर डेटा दिया है कि टोटल ना 90,000 से भी लोगों की डेथ हुई रोड क्रैश के अंदर। उनमें से 70% जो थे वो आ, कहीं ना कहीं इसी चीज़ के साथ रिलेटेड थे कि स्पीडिंग, ओवर स्पीडिंग के साथ उनका लिंकेज यहाँ पर देखने को मिला है। पिछले पाँच सालों में अगर आप देखोगे ना तो यही सेम चीज़ यहाँ पे हमें सिमिलर डेटा ही यहाँ पर देखने को मिल जाता है। अब ये जो मैं आपको स्पीड लिमिट की बात कर रहा था, तो देखो यूरोप के अंदर ये चीज़ नोटिस करने को मिली कि अगर आप स्पीड लिमिट को 10 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से कम कर दोगे तो होगा क्या, वहां पर फ्यूल सेव कर पाओगे। और जैसे फ्यूल सेव होगा तो होगा क्या, जो हमारे अलग अलग पर्टिकुलेट मैटर हो गया, नाइट्रोजन ऑक्साइड हो गया, इस तरह के जो एयर पॉल्यूटेंट्स थे, इनकी जो मात्रा है जो गाड़ी से ये निकल रहे हैं वो कम हो जाएगी। तो वही पॉइंट, अगर 100 किलोमीटर स्पीड से हटा रहे हो वर्सेस आप 50 किलोमीटर की स्पीड से गाड़ी चला रहे हो तो आप एनवायरनमेंट को बहुत अच्छे से बचा रहे हो, साथ ही साथ आप ओवर स्पीडिंग नहीं कर रहे, तो कल को कुछ आपकी गाड़ी क्रैश होने के चांसेस काफ़ी कम हो जाते हैं। तो डेफिनेटली आपकी ज़िंदगी भी बच रही है और हमारा एनवायरनमेंट भी बहुत अच्छे से बच रहा है। उसी तरह का डेटा राइटर ने और भी बहुत सारा दिया हुआ है कि कितना पीएम पर्टिकुलेट मैटर का कितना रिड्यूस होगा, ठीक है ना, अब एयर क्वालिटी कितने परसेंट इंक्रीज होगी, तो ये डेटा भी आप यहाँ पर पढ़ सकते हो। दुनिया भर की अगर हम सरकारों को देखेंगे ना तो हर सरकार ने कोशिश करी है कि हम स्पीड लिमिट को कम करें ताकि क्रैश कम हो और एयर पोल्यूशन भी कम हो। जैसे वेल्स की गवर्नमेंट, ठीक है ना, यहाँ पर भी इन्होंने क्या हुआ है, 80 किलोमीटर पर आवर की स्पीड लगा दी हुई है, ठीक है ना, स्पीड लिमिट एक तरह सेट कर दी है। इंडिया के अंदर भी zero fatality corridor solution, zero fatality मतलब कि बिल्कुल जीरो डेथ, ठीक है ना, उसके लिए हमने सोल्यूशंस लेकर आए हुए हैं किस तरह से हम इस चीज़ को कर सकते हैं। वहां पर हमारी गवर्नमेंट ने इंजीनियरिंग का अच्छा खासा यूज़ किया हुआ है। देखो मैं समझाता हूँ कि इंजीनियरिंग का यहाँ पे मीनिंग क्या है दरअसल में। देखो हमारे जो नितिन गडकरी जी जो हमारे मिनिस्टर हैं, बेसिकली उन्होंने ना एक फोर ई स्ट्रेटजी बताई हुई है। फोर ई का मतलब क्या है, देखो एक है पहला एजुकेशन, कि लोगों के अंदर ना जो हमारे ड्राइवर्स हैं उनको अच्छे से एजुकेट किया जाए इसकी रिगार्डिंग। उसी तरह से दूसरा हो जाता है इंजीनियरिंग। अब इसका क्या मीनिंग सर इंजीनियरिंग का, देखिए इंजीनियरिंग हम किस तरह से रोड्स को बना रहे हैं, किस तरह से व्हीकल्स को बना रहे हैं, उसको इंश्योर करना बहुत ज़रूरी है। जैसे आप देखते हो बहुत सारे ब्लाइंड स्पॉट्स होते हैं, ये ब्लाइंड स्पॉट्स जो होते हैं ना वो कई बार ना कारण बन जाते हैं हमारे एक्सीडेंट्स का। इसके रिगार्डिंग हम अपने रोड्स को, हम अपने व्हीकल्स को कैसे बेहतर करें, वो ब्लाइंड स्पॉट डिटेक्शन हम थोड़ा आसान कर रहे हैं। उसी तरह से इंजीनियरिंग के अंदर फ्रंट साइड अगर हमारा क्रैश होता है, ठीक है, या, या दूसरी साइड पे कुछ क्रैश होता है, तो यहाँ पर अपने व्हीकल्स को हम उस तरह से बना रहे हैं ताकि वो क्रैश के बाद भी डेथ कॉज ना हो, उसका नेगेटिव इंपैक्ट हमारी लाइफ एंड एनवायरनमेंट पे ना हो। उसी तरह से इन्फोर्समेंट के ऊपर हमारा फोकस है, जो हमारे अलग अलग लॉज हैं उनको कैसे इन्फोर्स किया जाए, एंड साथ ही साथ एमरजेंसी केयर। तो ये हमारे फोर ई हमारा सोल्यूशन है जो हमारे मिनिस्टर जी ने बताया हुआ है, जो कोशिश कर रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको हेल्प कर सकती हैं। तो जो सेव लाइफ फाउंडेशन का जीरो फैटेलिटी कॉरिडोर है ना, वहाँ पर भी अलग अलग इंजीनियरिंग सोल्यूशंस, अलग अलग इन्फोर्समेंट टेक्नोलॉजीज, इस तरह की चीज़ों की बात करी जा रही है ताकि हम क्या इंश्योर कर पाएँ कि लोगों की डेथ कम हो एंड कॉरस्पॉन्डिंगली इन्वायरमेंट भी प्रोटेक्ट किया जा पाए। बाकी साथ ही साथ रोड्स के आसपास आप देख सकते हो ना कि जैसे मान लो पहले कोई लेन थी, कोई रोड थी, टू लेन रोड थी, कल को मान लो इसको हमें फोर लेन बनाना हो, तो होता क्या है अक्सर जो सड़कों के आसपास जो आपको ट्रीज वगैरह दिखते हैं ना, तो वहाँ पे उन पेड़ों को काट दिया जाता है। पर यहाँ पर भी हमें कोशिश क्या करनी चाहिए, हमें कोशिश करनी चाहिए कि ये जो पेड़ हैं इनको हम किसी तरह से मैनेज कर पाएँ, ठीक है। रोड्स के आसपास अगर हमारे पास अच्छे ट्रीज होंगे तो डेफिनेटली वो हेल्प करेंगे, एक तो नॉइस पोल्यूशन भी कम होगी और बाकी चीज़ों के अंदर भी डेफिनेटली हेल्प कर पाएंगे। तो यहाँ पर ना जो इन्वायरमेंट फ्रेंडली सोल्यूशंस को प्रपोज किया गया है by this save life foundation की जो मैं बात कर रहा था। इसी तरह से देखो ये जो फाउंडेशन के द्वारा ये जो प्रोग्राम को लॉन्च किया गया है जीरो फैटेलिटी, इसने हेल्प करी है कि हमारे जो रोड क्रैश के रिगार्डिंग जो डेथ्स होती हैं उनको 52% से कमी आ चुकी है। समझ आया पॉइंट? तो इस तरह के इंजीनियरिंग सोल्यूशंस लगाकर, थोड़े एनवायरनमेंट फ्रेंडली सोल्यूशंस लगाकर हम डेफिनेटली इन चीज़ों को आने वाले टाइम में और भी कम कर सकते हैं। उसी तरह से मुंबई पुणे हाईवे हो गया, यहाँ पर भी हमें सिमिलर रिजल्ट्स ही देखने को मिले हैं। बाकी देखिए हमने कोशिश क्या करी है ना कि हमारे यहाँ पर रिफ्लेक्टिव साइनेज हो ट्रीज के ऊपर भी। जो कई बार आप आप लोगों ने देखा होगा कि मान लो एक गाड़ी है ना, ये गाड़ी डायरेक्टली जाके किसी पेड़ में जाके टकरा जाती है, क्योंकि पेड़ दिखता नहीं कई बार रात को। तो यहाँ पर हमने कोशिश पता क्या करी है, जैसे ये देखो, ये जैसे एलिमेंट्स देख रहे हो, जैसे रॉन्ग वे लिखा है, यहाँ पे स्लो लिखा है, यहाँ पर ना एक तरह की टेक्नोलॉजी होती है रिफ्लेक्टिव साइनेज टेक्नोलॉजी, मतलब कि ये वाली चीज़ें ना हमें दूर से दिख जाती हैं। जैसे आप लोगों ने कई बार नोटिस किया होगा ना कि सामने सड़क पे आप जा रहे हो तो कुछ जैसे रोड के ऊपर कुछ साइंस होते हैं ऐसे जो आसानी से आपको दिख जाते हैं, आसानी से वहां से लाइट रिफ्लेक्ट होती है। तो हमने कुछ पेड़ों के ऊपर भी ना ये चीज़ सेम टेक्नोलॉजी इंश्योर करने की कोशिश करी है ताकि दूर से ही हमें वो चीज़ें दिख जाएं कि अच्छा यहाँ पे पेड़ है, तो वहाँ से जो हमारे क्रैश होते हैं हमारे ट्रीज के साथ वो हम रोक पाएंगे। बाकी देखिए हमने ग्रीन कॉरिडोर्स बनाने की कोशिश करी है ताकि हम फॉरेस्ट के कॉरस्पॉन्डिंग फॉरेस्ट वहाँ पे ना काटें, तो फॉरेस्ट भी प्रोटेक्ट हो, एनवायरनमेंट भी प्रोटेक्ट हो, एंड कहीं ना कहीं हमारे जो कम्यूटर्स हैं, जो लोग चल रहे हैं, उनको भी कोई दिक्कत ना आए। बाकी देखिए हमारे जो साइंस हैं हमने उनके ऊपर भी फोकस किया हुआ है। इस तरह के साइंस आपको बहुत सारा देखने को मिल जाएंगे जो हमारी गवर्नमेंट कंसिस्टेंटली इस पे ऊपर वर्क कर रही है। इसके साथ ही जो जीरो फैटेलिटी वाला प्रोग्राम है उसके अंदर इंश्योर क्या किया गया है कि हम ना एस्बेस्टोस का यूज़ ना करें। देखो ये जो साइन बनते हैं ना इनमें एस्बेस्टोस चाहिए होता है, ये जो रिफ्लेक्ट करते हैं इसके कॉरस्पॉन्डिंग। तो एस्बेस्टोस का क्या होता है, हमारा नेगेटिव इंपैक्ट आता है हमारे एनवायरनमेंट के ऊपर। तो यहाँ पर हमें फोकस किसके ऊपर करना चाहिए, एल्यूमिनियम कंपोजिट पैनल के ऊपर। ये भी सेम ही चीज़ है, बस फर्क क्या है कि इनका एनवायरनमेंट के ऊपर नेगेटिव इंपैक्ट कम होता है, साथ ही साथ ये रिसाइकलेबल मटेरियल्स भी होते हैं इसके अंदर, ठीक है। तो हर जगह हेल्प होता है, बस दिक्कत थोड़ी ये है कि थोड़े ये महंगे होते हैं, ये एक्सपेंसिव होते हैं थोड़े, बाकी अदरवाइज ये हमारे एनवायरनमेंट के लिए बहुत अच्छे हैं। तो जो हमारा जीरो फर्टिलिटी वाला प्रोग्राम है वहाँ पर भी यही चीज़ें हमने कोशिश करी कि इनको हम यूज़ करें, ऑल्दो ये थोड़े एक्सपेंसिव हैं। तो ये सारी चीज़ें इस तरह से हम वर्क कर सकते हैं कि रोड्स के ऊपर जो एक्सीडेंट्स हैं वो कम हो, ताकि एनवायरनमेंट को हम प्रोटेक्ट कर पाएँ। तो रोड्स के साथ ना हमें एनवायरनमेंट का भी दोनों साथ में ही है, इसके ऊपर ही हम वर्क करेंगे तभी हम डेफिनेटली इंश्योर कर पाएंगे कि सभी के सभी स्टेक होल्डर्स का अच्छे से बेनिफिट हो पाए। उसी तरह से देखो यहाँ पे राइटर ने ऑल तो बात नहीं करी, पर इंडिया देखो ब्राजीलिया डिक्लेरेशन एक थी, ठीक है, उसका भी हम सिग्नेटरी थे ताकि इंश्योर किया जा पाए कि रोड एक्सीडेंट के कॉरस्पॉन्डिंग हम उनको कम कर पाएँ। बाकी मैंने आपको फोर ई स्ट्रेटजी भी बता दी किस तरह से हम education, engineering, enforcement and emergency care के ऊपर फोकस कर रहे हैं। उसी तरह से जो हमारे गवर्नमेंट के अलग अलग प्रोजेक्ट्स हैं ना, जैसे फॉर एग्जाम्पल आप भारतमाला प्रोजेक्ट ले लीजिए, ठीक है ना, या फिर जो इलेक्ट्रॉनिक टोल कलेक्शन वगैरह सिस्टम होता है, ठीक है, आप जानते हो आजकल फास्टैग्स वगैरह का, राइट। उसी तरह से जो प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना है, ठीक है, साथ ही साथ जो road side safety crash barriers हमने लगाए हुए हैं, ठीक है, हमने गुड समैरिटन का प्रिंसिपल नोटिस किया है कि अगर किसी की आ, कोई चोट लग जाती है किसी एक्सीडेंट के अंदर तो आसानी से उसको हम हॉस्पिटल तक लेके जाएं, ताकि ये ना सोचे कि पता नहीं पुलिस मेरे से पूछताछ करेगी, नहीं, आप उसको हॉस्पिटल तक लेके जाओ ताकि हम उसका अच्छे से इलाज कर पाएँ। तो ये सारे अलग अलग हमारे प्रोजेक्ट चल रहे हैं ताकि हम इंश्योर क्या कर पाएँ, ताकि रोड सेफ्टी को हम और इम्प्रूव करें, वहाँ के रिगार्डिंग जो इश्यूज थे ताकि उनके ऊपर वर्क कर पाएँ। तो ये था हमारा पहला एडिटोरियल। चलते हैं हमारे दूसरे एडिटोरियल की तरफ जो क्या है Global Layoff से संबंधित, और इसको आप GS Paper 3 के इस पर्टिकुलर कंपोनेंट के साथ रिलेट कर सकते हो। देखिए आप लोगों ने भी ना ये चीज़ पक्का नोटिस करी होगी कि दुनिया भर में हमें ना जॉब कट की कि अच्छा यहाँ पर इस पर्टिकुलर ट्विटर ने इतने लोगों को निकाल दिया, अमेजॉन ने इतने लोगों को निकाल दिया। I am very sure आप सभी ये न्यूज़ सुनते आ रहे होंगे, ठीक है। तो दुनिया भर में हमें कुछ ना कुछ कंपनी से कॉरस्पॉन्डिंग बड़े बड़े Layoffs देखने को मिल जाते हैं। अगर हम थोड़ा देखें तो सितंबर और अक्टूबर में ही ना टोटल साठ हज़ार से भी ज़्यादा हमें Layoffs होने की खबरें सुनने को मिली हैं। अब आप एक चीज़ नोटिस करो, ये Layoff दरअसल में हो क्यों रहे हैं? हो इसलिए रहे ना, जैसे मान लो अगर आप यूएसए में मान लो कि यूएसए में Layoff हुआ, ठीक है, तो यूएसए में Layoff क्यों हुआ होगा? क्योंकि यूएस की इकोनॉमी अच्छा नहीं काम कर रही होगी तभी तो हुआ होगा। तो इससे होता क्या है, तो इससे इंडिया पे भी बहुत इंपैक्ट होता है। सर इंडिया पे कैसे इंपैक्ट होगा? देखो पहली बात तो इंडिया यूएसए के साथ काफ़ी अच्छे से ग्लोबली लिंक्ड है, ठीक है। उसी तरह से आप एक चीज़ नोटिस करो, यहाँ पर इंडिया भी क्या करता है, इंडिया यूएसए को बहुत सारी चीज़ें एक्सपोर्ट करता है, नहीं करता? बिल्कुल करता है। अगर यहाँ के लोगों के पास जॉब्स नहीं होंगी तो वहाँ के लोग क्या करेंगे, कोई नई चीज़ें डिमांड नहीं करेंगे, ठीक है, डिमांड नीचे आ जाएगी, तो इंडिया के एक्सपोर्ट्स की क्या डिमांड वहाँ पे रहेगी? नहीं आएगी, ठीक है ना। तो इंडिया में भी उसका नेगेटिव इंपैक्ट हमें देखने को मिलेगा ही मिलेगा। और यही होता है ग्लोबल, जब होता है ना ग्लोबल कनेक्शंस होते हैं, ग्लोबली लिंक्ड इकोनॉमीज होती हैं, तो इस तरह से नेगेटिव इंपैक्ट आता ही आता है। इंडिया का IT sector भी एक ऐसा सेक्टर है जो इन पर्टिकुलर यूएस और बाकी इकोनॉमी के साथ काफ़ी लिंक्ड है, तो वहाँ पर हमें नेगेटिव इंपैक्ट देखने को मिलेगा आने वाले टाइम्स के अंदर। बात देखो करें सुंदर पिचाई जी की, अल्फाबेट के सीईओ हैं, तो उन्होंने भी ना इस चीज़ की बात करी ही है कि उन्होंने पिछले साल ही बेसिकली बोल दिया था कि दुनिया में इस तरह की सिचुएशन आ सकती है, और जो दुनिया भर में हमें इकोनॉमिक रिसेशन के रिगार्डिंग इश्यूज देखने को मिल रहे हैं वो काफ़ी एक मेजर कंसर्न है। अब देखो जब आप खुद जानते हो पिछले काफ़ी टाइम से ना मैं आपके साथ डिस्कस भी करता आ रहा हूँ अलग अलग इनिशिएटिव्स के अंदर कि दुनिया भर में हमें इन्फ्लेशन ज़्यादा देखने को मिल रही है। चाहे आप यूएस की इकोनॉमी देख लो, ठीक है, चाहे वो इंडिया के केस में भी आप देख सकते हो, हमारा जो दो से छः परसेंट का टारगेट है ना, हमारा कंसिस्टेंटली ब्रीच होता रहा है, ये सात परसेंट के आसपास चल रहा है, ठीक है, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होता है, बट दो से छः परसेंट से बाद के हम नौ महीने से भी ज़्यादा टाइम इससे बाहर रहे हैं इस टारगेट कॉरस्पॉन्डिंग। यूएस हो गया, यूके हो गया, यूरोपियन यूनियन हो गया, यहाँ पर आप देख सकते हो कि हर जगह ही इन्फ्लेशन ज़्यादा है। और आप ये भी जानते हो कि इन्फ्लेशन जब ज़्यादा होती है तो उसको टैकल कैसे करना होता है। उसको टैकल करने का एक तरीका ये है कि इंटरेस्ट रेट को हाइक करें। बेसिकली जैसे इंडिया में आरबीआई क्या करता है, RBI is in monetary policy committee जो रेपो रेट को इंक्रीज करती है, ठीक है। तो दुनिया भर में क्या हो रहा है, यूएस के अंदर भी उनके इंटरेस्ट रेट फेड के द्वारा हाइक किए जा रहे हैं, बाकी जगह भी हमें हाइक देखने को मिल रही है। अब जब इंटरेस्ट रेट हाइक होते हैं तो होता क्या है, लोगों को पैसा मुश्किल से मिलता है, ठीक है, इंडस्ट्रीज को पैसा मुश्किल से मिलेगा, डिफिकल्टी आएगी, हायर इंटरेस्ट रेट पे करने पड़ेंगे, डेफिनेटली उसका इंपैक्ट आता है हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ के ऊपर, हमारी जॉब्स कम हो जाती हैं, ये सारी सिचुएशन यहाँ पे देखने को मिलती हैं। जो अगर बात करें आईएमएफ की, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की, तो आप नोटिस कर सकते हो कि चाहे वो कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक हो गया एंड साथ ही साथ जो रशिया यूक्रेन वॉर है, इसकी वजह से नेगेटिव इंपैक्ट हमारी ग्लोबल इकोनॉमी के ऊपर देखने को मिला है। और अगर बात देखोगे ना आप दो हज़ार एक के बाद से एक, एक बात नोटिस करो तो दो हज़ार आठ में एक दिक्कत आई थी जब ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस था, उसी तरह से दो हज़ार एक के बाद दो हज़ार आठ को छोड़ के सबसे वीकेस्ट नंबर चल रहे हैं दुनिया के अंदर। तो काफ़ी वर्ल्ड इकोनॉमी काफ़ी एक मेजर कंसर्न के अंदर है। और अगर देखो जब ये जो बड़ी बड़ी कंपनीज के सीईओज की बात अगर सुनोगे ना, तो इन्होंने ना अपनी तैयारी कर रखी है। किस चीज़ की तैयारी? इनको लगता है कि आने वाले टाइम के अंदर अट्ठानवे परसेंट ऐसे यूएस मतलब बेसिकली सीईओज हैं, उनको लगता है कि आने वाले टाइम में यूएस रिसेशन आ सकता है, उसके लिए वो तैयारी कर रहे हैं। एंड निन्यानवे परसेंट सीईओज को ऐसा लगता है कि यूरोपियन यूनियन में रिसेशन आ रहा है। तो क्लियरली देखो वर्ल्ड इकोनॉमी काफ़ी खराब सिचुएशन के अंदर है और यहाँ पर Layoffs इस वजह से हमें देखने को मिल जाते हैं। अब सर इंडिया की बात करें, इंडिया का क्या नंबर्स हैं? देखो इंडिया आप जानते हो आईटी और सर्विसेज के अंदर काफ़ी अच्छा परफॉर्म करता है और इंडिया में सबसे लार्जेस्ट एम्प्लॉयर्स भी हैं, ठीक है ना। तो अब देखो जो हमारे कोई भी आप मैनेजमेंट टीम होती है, ठीक है, मान लो किसी भी कंपनी की मैनेजमेंट टीम, उनका फोकस किसके ऊपर होता है कि हमारी ना प्रॉफिटेबिलिटी चलती रहे, ठीक है, प्रॉफिट्स कमाते रहे, अच्छा खासा रेवेन्यू आता रहे, यही सारी चीज़ें होती हैं। अगर आप खुद सोचो प्रॉफिट कमाना है तो प्रॉफिट कैसे कमाओगे, ठीक है, एक अच्छी खासी सैलरी आपको देनी पड़ती है लोगों को, ठीक है ना। तो प्रॉफिट क्या होता है बेसिकली, आपके टोटल आप कितना कमा रहे हो माइनस आपका टोटल खर्चा कितना है। तो अगर ख-, क्या अगर प्रॉफिट को मेंटेन करना है तो आपके जो एक्सपेंसेस हैं, आपके जो खर्चे हैं, उनको मैनेज करना पड़ेगा। और एक अच्छा खासा खर्च क्या होता है, इन लोगों की सैलरीज, जो एम्प्लॉयज़ की सैलरी। तो यहाँ पर ना एक मेजर कट हमें इस वजह से देखने को मिल जाता है एम्प्लॉयज़ की नंबर ऑफ, अ, एम्प्लॉयज़ जो इनको हम, अ, मतलब बेसिकली उनके Layoffs के अंदर हमें इंपैक्ट देखने को मिल जाता है।
इंडिया में देखो अगर आप नोटिस करोगे ना तो ज़्यादातर जो कंपनीज ने ठीक किया है। विप्रो को अगर हम छोड़ देना तो अदरवाइज बाकी कंपनीज में हमें देखने को मिला है कि प्रॉफिट भी इंक्रीज हुआ है, रेवेन्यू भी इंक्रीज हुआ है। तो इस तरह से अगर आप थोड़ा एट्रीशन रेट, एट्रीशन रेट मतलब कि कितनी लोग छोड़ रहे हैं, तो वो भी कहीं ना कहीं ये शो करते हैं कि लोगों को दूसरी जगह जॉब्स मिल रही हैं इंडिया के अंदर। आप मान लो एक कंपनी में हो, मान लो टीसीएस में हो, और अगर आप टीसीएस छोड़ के इन्फोसिस में जा रहे हो, कहीं ना कहीं इसी वजह से जा रहे हो ना कि इन्फोसिस वाले थोड़ी बहुत आपको सैलरी ज़्यादा दे रहे होंगे या कुछ और बेनिफिट ज़्यादा दे रहे होंगे। तो एट्रीशन रेट इंडिया में आज भी ज़्यादा है, थोड़ी बहुत मार्जिनल कमी हुई, कमी हुई है, बट एट्रीशन रेट अभी भी ज़्यादा है। उसकी वजह से हमें इंडिया में ये चीज़ देखने को मिल रही है कि अभी भी लोग दूसरी जॉब्स की तरफ जा रहे हैं। तो इतना आईटी सेक्टर पर इंपैक्ट ज़रूर है, बट ऐसा नहीं है कि सभी पर्टिकुलर चीज़ों को वहाँ पर इंपैक्ट देखने को मिला है। उसी तरह से बात करें देखो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की, बेसिकली कि टोटल रेवेन्यू कितना है कंपनी का, उसके हिसाब से उनकी ऑपरेटिंग इनकम कितनी है। तो इन्फोसिस के अंदर भी हमें ये चीज़ इंप्रूव होते हुए देखने को मिली है, तो उतना भी देखो बुरा नहीं है, ठीक है ना। तो वो चीज़ हमें यहाँ पे चीज़ देखने को मिल जाती है। पर अगर आप बात करें इंडिया की स्टार्टअप्स की, तो स्टार्टअप में हमें एक मेजर कंसर्न देखने को मिला है। व्हाट इज दैट? देखो आप भी जानते हो ये सारी कंपनीज जैसे उड़ान हो गया, ओला हो गया, कार्स 24 हो गया, बाईजूस के अंदर भी हमने ये सारी चीज़ें देखने को मिली हैं, और भी कुछ कंपनीज हैं, ठीक है ना, जहां पर हमने देखने को मिला है कि बहुत सारे लोगों को वहां से कंपनी से निकाला गया है। आप नोटिस कर सकते हो कि 15,000 से भी ज़्यादा एम्प्लॉयज़ ना 2022 में Layoff हुए हैं इस पर्टिकुलर कंपनी के जो रिपोर्ट्स के हिसाब से। तो क्लियरली इंडिया का जो एडटेक सेक्टर है वहां पर शायद हुआ क्या कि पहले ना इन कंपनीज ने बहुत सारे लोगों को एम्प्लॉय कर लिया, अब उतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। देखो मैं आपको समझाता हूँ, जब कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक आया ना तो हम हमारा जो एडटेक सेक्टर था इसने काफ़ी बूस्ट देखा। क्यों बूस्ट देखा? क्योंकि देखो जो उस टाइम ऑफलाइन इंस्टीट्यूशन थे, ठीक है, बच्चे ऑफलाइन में कम प्रेफर कम जा ही नहीं पा रहे थे बेसिकली, क्योंकि लॉकडाउन था। तो उस टाइम पर online sector, online education sector ने बहुत ज़्यादा ग्रोथ देखी। पर अब क्या हो रहा है, अब कोविड नाइन्टीन धीरे धीरे पीछे हो रहा है, तो अब क्या हो रहा है, ऑफलाइन की इंपॉर्टेंस धीरे धीरे बढ़ती जा रही है। अब वो इंस्टीट्यूशन जो पूरी तरह ऑनलाइन पे निर्भर थे, अब उनकी काफ़ी खराब सिचुएशन देखने को मिल रही है। इसी वजह से इन डिफरेंट डिफरेंट कंपनीज जो एडटेक सेक्टर के अंदर हैं उन्होंने बहुत सारे लोगों को Layoff किया है। सिर्फ एडटेक सेक्टर की अगर बात करोगे ना तो नियरली सात हज़ार एम्प्लॉयज़ को यहाँ पे Layoff देखने को मिल जाता है। टोटल कितने थे? पंद्रह हज़ार लोग। पंद्रह हज़ार में सात हज़ार तो एडटेक सेक्टर के कॉरस्पॉन्डिंग हमें यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। देखो एक पर्टिकुलर चीज़ ये भी बोली जाती है कि जॉब्स, नई जॉब्स भी तो ऐड हो रही हैं यूएस के अंदर, तो हाँ जी ये बात भी ठीक है। मैं आपको समझाता हूँ। जैसे फॉर एग्जांपल आप हेल्थ केयर सेक्टर के अंदर देखो, हेल्थ केयर सेक्टर के अंदर जॉब्स इंक्रीज हुई हैं 53,000, मैन्युफैक्चरिंग के अंदर जॉब्स इंक्रीज हुई हैं, हॉलीडे जो हमारे रिटेल सेक्टर होता है, रिटेल जॉब्स, वहां पर भी जॉब्स इंक्रीज हुई हैं। तो दिक्कत कहाँ आई सर यूएस में? देखो दिक्कत वही आई ना कि ट्विटर ने निकाल दिया, ठीक है ना, मेटा हो गया, अमेजॉन हो गया, ये सारी कंपनीज ने निकाली हैं, ये टेक्नोलॉजी वाली जो कंपनीज हैं, यहाँ से लोगों की जॉब्स गई हैं। पर यहाँ पर हेल्थ केयर के अंदर, मैन्युफैक्चरिंग के अंदर, रिटेल जॉब्स के अंदर, यहाँ पर हमें कुछ हद तक एडिशन देखने को मिली, यहाँ पे इंक्रीज देखने को मिले हैं नंबर ऑफ जॉब्स के अंदर, ठीक है। इंडिया के जो फाइनेंशियल सर्विसेज हैं, ठीक है ना, यहाँ पर भी मोर और लेस ज़्यादा कुछ चेंज नहीं आया, तो नंबर उसी के आसपास ही हैं।
अब इंडिया में सर जब पहले रिसेशन आए हैं या फिर दुनिया में पहले रिसेशन आए हैं तब क्या हुआ था? देखो तब दुनिया में क्या करती थी कंपनीज, जब पहले रिसेशन आए थे तो दो चीज़ें हो सकती थी। या तो मान लो ना ये जो बंदा मान लो काम नहीं, जैसे मैं आपको एग्जांपल समझाता हूँ, मान लो एक कोई कंपनी है एबीसी कंपनी, तो कंपनी के पास ना मान लो दस हज़ार एम्प्लॉयज़ हैं, तो क्या दस के दस हज़ार एम्प्लॉयज़ काम कर रहे हैं सेम टाइम पे? नहीं। जनरली होता क्या था ना कि मान लो नौ हज़ार रुपये काम, नौ हज़ार लोग काम कर रहे हैं और एक हज़ार लोग ना बेंच पे होते थे कि कल को जब कोई प्रोजेक्ट आएगा तब इनको रख-, तब इनको बेसिकली काम दे दिया जाएगा। तो इस तरह से कुछ लोग एक्स्ट्रा रखे होते थे। तो जब भी दुनिया में रिसेशन आता है ना, तो ये जो लोग, ये जो बेंच पे रखे होते हैं कि एक्स्ट्रा कल को काम आएगा तो उनको यूज़ कर लेंगे, तो ये बेंच वाले लोग सबसे पहले निकाल दिए जाते थे या फिर उनको कोई ट्रेनिंग दे दी जाती थी। इस तरह की चीज़ें हमें यहाँ पे देखने को मिलती थी। या फिर दूसरी चीज़ क्या होती थी कि मान लीजिए अगर आप एक कोई कंपनी है, मान लो जैसे विप्रो कंपनी है, ठीक है ना, एक कोई कंपनी है मान लीजिए जैसे विप्रो कंपनी है, तो यहाँ पर क्या हुआ, तो विप्रो कंपनी क्या करती थी, जो नई हायरिंग है, न्यू हायरिंग नहीं करती थी, ठीक है। वो ऐसा नहीं था कि लोगों को निकाल देती थी, नहीं, वो नई हायरिंग करना बंद कर देती थी। या फिर अगर किसी को बोला हुआ है कि हाँ आप तीन महीने बाद कंपनी ज्वाइन करना, तब उनको ना थोड़ा डिले कर दिया जाता कि अच्छा आप नौ महीने बाद ज्वाइन करना, बारह महीने बाद ज्वाइन करना, इस तरह की चीज़ें हमें यहाँ पे देखने को मिलती थी। तो अब देखो दुनिया में रिसेशन आ रहा है बेसिकली, ठीक है ना, वर्ल्ड की जो डिफरेंट डिफरेंट इकोनॉमीज है वहाँ पर हालत थोड़ी सी ख़राब है। इंडिया की हालत कंपैरेटिवली बेटर है as compare to other countries, but India को भी बेटर प्रिपेयर्ड रहना पड़ेगा ताकि इन सभी चीज़ों के साथ टैकल कर पाएँ और जो जॉब लॉसेस हमें देखने को मिल रहे हैं इनको हम अच्छे से वर्क कर पाएँ, ठीक है। तो ये था हमारा दूसरा एडिटोरियल। हमारा जो तीसरा आर्टिकल है देखिए वो है एनवायरनमेंट फ्रेंडली जेनेटिक मॉडिफिकेशन के रिगार्डिंग, और ये आप इसको GS Paper 3 के साइंस एंड टेक कंपोनेंट के साथ रिलेट कर सकते हो। देखिए अगर आप नोटिस करोगे तो अक्सर ना ये जेनेटिक मॉडिफिकेशन के रिगार्डिंग न्यूज़ अक्सर आती ही रहती है। अब यहाँ पर नोटिस कीजिए कि जब भी हम जब जीएम ऑर्गेनिजम्स की बात करते हैं, डेफिनेटली कुछ ये प्रॉमिस लेकर आते हैं अपने साथ, जैसे फॉर एग्जांपल कि इससे हम यील्ड बढ़ा सकते हैं, अपनी प्रोडक्टिविटी को बढ़ा सकते हैं, ये सारी चीज़ों की बात करते हैं। पर यहाँ पर ना कुछ हमें रिस्क भी देखने को मिल जाते हैं, तो उन रिस्क को भी हमें प्रॉपरली मैनेज करना पड़ेगा। अगर हमने प्रॉपर ना स्क्रूटनी ना करी कि जब हम इन चीज़ों को GM Crops को मान लो हम प्रोड्यूस करते हैं, अगर प्रॉपर हमने रूल्स एंड रेगुलेशंस के साथ काम नहीं किया तो बहुत सारे रिस्क जो है ना, बहुत सारे नेगेटिवली इंपैक्ट यहाँ पे कर सकते हैं। तो बात देखो अगर आप जीन मॉडिफिकेशन की कर रहे हो तो यहाँ पर क्या होता है ना कि जो भी हमें नहीं चाहिए होता, बेसिकली टारगेटेड रिमूवल की हम बात करते हैं, ठीक है ना, जो भी हमारा जैसे डीएनए हो गया ना, तो डीएनए की हम डायरेक्ट मैनिपुलेशन करते हैं। यहाँ पे जो हमें जीन्स नहीं चाहिए होते बेसिकली उनका हम रिमूवल कर सकते हैं एंड अकॉर्डिंगली दूसरे ऑर्गेनिजम्स के अंदर इस चीज़ को डाल सकते हैं। तो उस तरह से आप डिजायर्ड जीन्स एक पर्टिकुलर, अ, ऑर्गेनिज्म के अंदर आप डाल सकते हो ताकि वो जो पर्टिकुलर करैक्टरिस्टिक्स हैं उसके अंदर आ जाएं। तो उसके आपने जीन्स को क्या कर दिया, एक तरह से ऑल्टर कर दिया। अब ये प्लांट के कॉरस्पॉन्डिंग भी हो सकता है, एनिमल के कॉरस्पॉन्डिंग भी, या फिर किसी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के अंदर भी। अब सर इंडिया में जीएम क्रॉप का क्या बात है, इंडिया में देखो आप सभी जानते हो जो बीटी कॉटन है, ठीक है ना। तो इसकी हमने 2002-2003 में इसको कर दिया था, ठीक है ना। जो बीटी का मीनिंग क्या होता है यहाँ पे, बेसिलस थ्यूरोजेनेसिस, आप सभी इसको जानते हो, ठीक है। ये एक तरह का क्या होता है, सॉइल बैक्टीरियम होता है। अब इसके थ्रू हमने क्या कोशिश करी थी कि जो बॉलवॉर्म पेस्ट होता है ना, उसको हम इसको रेजिस्टेंट करवा दें। देखो यूपीएससी 2021 के अंदर एक प्रीलिम्स के अंदर एक क्वेश्चन भी पूछा था, जहां पर पूछा था कि बॉल गार्ड जो वन और बॉल गार्ड टू है, ये टेक्नोलॉजीज किससे संबंधित है। दरअसल में जो टेक्नोलॉजीज होती है ना, ये इन्हीं की जो जीन टेक्नोलॉजीज के साथ ही लिंक है, ताकि जो बॉलवॉर्म पेस्ट है उससे हम एक तरह की यहाँ पे प्रोटेक्शन लेकर आ पाएँ। तो काफ़ी इस तरह के ना यूपीएससी प्रीलिम्स के अंदर ईजी क्वेश्चन भी बनते हैं, अगर थोड़ा सा आइडिया होता है तो डायरेक्टली हमारे से ये क्वेश्चन हो जाता। अब देखो यहाँ पे राइटर ने बोला है कि हाँ हमने ये स्टार्ट करी और 2014 तक आप नोटिस कर सकते हो कि नियरली 96% जो एरिया था कॉटन के कॉरस्पॉन्डिंग वो बीटी कॉटन के अंदर था। और इसकी वजह से हुआ क्या, इंडिया दुनिया में सेकेंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर बन गया कॉटन का। तो काफ़ी हमारी प्रोडक्शन के अंदर ग्रोथ यहाँ पे देखने को मिली है। उसी तरह से एक्रेजेज के टर्म्स में हम फोर्थ लार्जेस्ट बन गए, तो काफ़ी अच्छी हमारे यहाँ पे कॉटन के कॉरस्पॉन्डिंग ये सारी चीज़ें सही देखने को मिली हैं। उसके अलावा भी देखो बहुत सारी चीज़ें हम रिसर्च के अंदर हैं, नियरली 20 क्रॉप्स रिसर्च के अंदर चल रही हैं ताकि उनके अंदर भी हम इस तरह से जीएम फीचर्स डाल पाएँ। आपने अभी ना अगर पिछले महीने की न्यूज़ ही है दरअसल में, जो धारा मस्टर्ड हाइब्रिड इलेवन है, ठीक है, उसकी बातें भी चल रही थी कि इसके कॉरस्पॉन्डिंग क्या हुआ, इसको इन्वायरमेंट रिलीज के लिए इसको नोटिफाई किया गया है, ठीक है। ध्यान में रखना इसका ना अभी कमर्शियल रिलीज नहीं हुआ, दोनों में फर्क होता है, एक होता है इन्वायरमेंट रिलीज, एक होता है कमर्शियल रिलीज। इन्वायरमेंट रिलीज इसलिए किया जाता है ताकि हम थोड़ा उसको ना प्रॉपरली टेस्ट कर पाएँ, ठीक है ना, उसके देख पाएँ कि हाँ चीज़ें कैसी होती हैं। अप्रूवल के से पहले बेसिकली एक तरह का प्रोसेस होता है। अगर ये सारी चीज़ें सही आ जाती हैं फिर उसको इन्वायरमेंट रिलीज के बाद हम क्या कर सकते हैं, कमर्शियल रिलीज उसका कर सकते हैं। तो यही सेम चीज़ हमने यहाँ पे कहाँ पे करी है, धारा मस्टर्ड हाइब्रिड इलेवन के कॉरस्पॉन्डिंग। तो यहाँ पर जो हमारे ट्रांसजेनिक होते हैं ना, ट्रांसजेनिक का बेसिकली मीनिंग होता है जो ऑर्गेनिज्म होता है जहाँ पर किसी अनरिलेटेड ऑर्गेनिज्म का हमने डीएनए डाला होता है, उसकी बात यहाँ पे करी जाती है। तो वो सारी चीज़ें हमें यहाँ पर देखने को मिलती हैं। और इंडिया में इसके लिए अलग अलग रेगुलेशंस भी हैं, जैसे कि इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट हो गया, ईपीए, बायोडाइवर्सिटी एक्ट हो गया, ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक रूल। तो इस तरह के अलग अलग हमने रेगुलेशंस प्रॉपर बना रखे हैं ताकि इंश्योर क्या कर पाए कि ह्यूमन हेल्थ, एनिमल हेल्थ, इन चीज़ों पर इसका नेगेटिव इंपैक्ट हमें ना देखने को मिले। तो बेसिकली जो रूल्स है ना, जो अलग अलग मैंने आपके साथ डिस्कस किए, चाहे एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन हो गया, बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट हो गया, इन सभी के अंदर हम कर क्या कोशिश रहे हैं कि इनके ना प्रॉपर ट्रायल्स हों, ठीक है ना, प्रॉपर हम चीज़ें उनके रिगार्डिंग देखें, क्या उससे इश्यूज आ सकते हैं जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म के corresponding, proper research and development हो, ठीक है ना। तो और एक तरह की हम प्रॉपर इन चीज़ों को रेगुलेट कर पाएँ कि ऐसा नहीं कि कोई चीज़ फ्रीली इंपोर्ट हो रही है, फ्रीली एक्सपोर्ट हो रही है, नहीं, अगर कुछ नेगेटिव चीज़ें हैं ना तो उसको हम प्रॉपरली रेगुलेट कर पाएँ। ये सारी चीज़ें इन पर्टिकुलर एक्ट्स के थ्रू हम गवर्न करते हैं। तो जो चैलेंजेस है सर वो क्या चीज़ें हैं, जैसे फॉर एग्जांपल एक हो गया आपका इकोलॉजिकल कंसर्न। ये किस तरह से, देखो आप क्या कर रहे हो ना, जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग कोई टाइप है उसमें कुछ चेंजेस लेकर आ रहे हो, समझ रहे हो। जो ट्रेडिशनल वेराइटीज़ है ना उसमें आपने क्या किया, कुछ अलग अलग तरह के आपने चेंजेस लेकर आए, ठीक है ना। तो इससे हो क्या सकता है, जो ट्रेडिशनल वेराइटीज़ हैं ये खत्म होने की पॉसिबिलिटीज़ रह जाती हैं। तो हमें क्या करना चाहिए, हमें एक तरह के ना जीन पूल्स हैं वो प्रॉपरली क्रिएट करने चाहिए, अदरवाइज होगा क्या, जो ट्रेडिशनल वैरायटीज़ हैं ये एग्जिस्ट करना बंद कर सकती हैं। उसी तरह से दूसरी चीज़ क्या है, दूसरी चीज़ है कि कई बार दिक्कत आ सकती है in terms of nutritional value. देखो ये जो प्रोडक्शन हम कर रहे हैं अलग अलग चीज़ों के कॉरस्पॉन्डिंग क्रॉप्स की, इससे क्या होता है, हम इसकी प्रोडक्टिविटी इंक्रीज कर सकते हैं। हमने क्या कर सकते हैं, हम उसकी यील्ड बढ़ा सकते हैं कि अच्छा एक एकड़ एरिया से इतना पहले निकलता था, अब एक एकड़ एरिया से हमने ज़्यादा प्रोड्यूस कर दिया, पर क्या उसके साथ ही साथ उसकी न्यूट्रिशनल वैल्यू बढ़ाई या नहीं बढ़ाई? हो सकता है नहीं। और बहुत सारे केस में ऐसा भी देखने को मिला है कि जो नई चीज़ें बनती हैं वहाँ पर जो न्यूट्रिशन वैल्यू है वहाँ रिड्यूस भी हो जाती है, तो ये भी एक मेजर कंसर्न हो गया। उसी तरह से वाइल्ड लाइफ के लिए थ्रेट भी हो सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपको समझाता हूँ, जैसे मान लो आपने जेनेटिकली मॉडिफाइड जो टोबैको हो गया, ठीक है ना, जेनेटिकली मॉडिफाइड आपका जो टोबैको हो गया, जेनेटिकली मॉडिफाइड राइस हो गया, इस तरह की चीज़ें आपने उगाई, और यहाँ पर हो सकता है जो कुछ आपके जो जानवर हैं, जो अलग अलग वाइल्ड लाइफ है, वो आके इनको खाएं। अगर इन्होंने ये चीज़ें आके खाई ना, तो हो सकता है इनकी लाइफ के कॉरस्पॉन्डिंग इनका नेगेटिव इंपैक्ट इनके ऊपर देखने को मिल सकता है। उस, उसी तरह से जो देखो टॉक्सिसिटी यानी कि जहरीलापन, उसमें भी हमें राइस देखने को मिलता है, ठीक है, पॉइजनस चीज़ें हमें यहाँ पे देखने को मिल सकती हैं, ठीक है ना। तो जे जो नए नए प्रोटीन आए वो ज़रूर हो सकता है कि वो एक तरह के एलर्जेंस बन जाएं एंड उसकी वजह से जो जहरीलापन है वो इंक्रीज हो सकता है। तो ये सारे इश्यूज हमें यहाँ पे देखने को मिल सकते हैं। तो इसका आने वाले फ्यूचर के अंदर तरीका क्या हो सकता है, देखो आप जानते हो GEAC, genetically engineering appraisal committee, तो इसके कॉरस्पॉन्डिंग है इसको अच्छे से कोलैबोरेट करना चाहिए स्टेट गवर्नमेंट के साथ। हो चाहे तो हम ऑर्गेनिक फार्मिंग को भी इनकरेज कर सकते हैं इन सभी चीज़ों के साथ, ताकि अगर कुछ इसके रिगार्डिंग इंपैक्ट आए तो ऑर्गेनिक फार्मिंग उसको टैकल कर ले। उसी तरह से जो जीएम क्रॉप है, अगर ना कोई हमने जीएम क्रॉप कमर्शियल कल्टीवेशन के लिए ओपन नहीं करी हुई और कोई इसका वायलेशन कर रहा है तो उसके रिगार्डिंग हम प्रॉपर एक्शन लेकर आए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमें ज़रूरत है। बाकी जैसा मैं आपको बता भी रहा था, जीन बैंक होने चाहिए ताकि एक तरह की जो रिपोजिटरी है वो क्रिएट हो पाए, ताकि जो जेनेटिकल मटीरियल है उसको हम अच्छे से प्रिजर्व कर पाएँ। अब हो सकता है कि हम अलग अलग तरीके हो सकते हैं, एक सीड बैंक बना सकते हैं या फिर ना इन वहीं पर स्टोरेज उसकी की जा सकती है, ये सारे तरीके हो सकते हैं। बाकी और साथ साथ में होना चाहिए चाहिए मॉडर्न के साथ साथ आपका ट्रेडिशनल टेक्नोलॉजी दोनों का एक तरह का कॉम्बिनेशन होना चाहिए, ताकि ट्रेडिशनल जो चीज़ें हैं वो अच्छे से हम प्रिजर्व कर पाएँ और साथ ही साथ जो मॉडर्न चीज़ें आ रही हैं उनसे हम अपनी प्रोडक्टिविटी, अपनी यील्ड को साथ ही साथ बढ़ा पाएँ। लास्टली हम अपने सस्टेनेबिलिटी की तरफ मूव कर सकते हैं। फार्मर्स को क्रेडिट हो गया, पानी को अच्छे कैसे यूज़ करना है, ये सारी चीज़ें हम ऑलरेडी कई बार डिस्कस भी कर चुके हैं अलग अलग आर्टिकल्स के अंदर, तो ये चीज़ें यहाँ पर भी करी जा सकती हैं। उसके अलावा जैसे आप जानते हो एनवायरनमेंट इंपैक्ट असेसमेंट, इसके अंदर अलग अलग जैसे प्रोसेस होते हैं ना कि पहले जो अलग अलग प्रोजेक्ट है उसकी स्क्रीनिंग करी जाए, उसकी स्कोपिंग करी जाए, फिर देखा जाए कि अच्छा ये प्रोजेक्ट यहाँ पे लगेगा, जैसे मान लो जीएम क्रॉप का होगा तो इसका फ्यूचर के अंदर क्या इसका इंपैक्ट क्या होगा, इस इंपैक्ट का अच्छे से एनालिसिस किया जाए। अगर कुछ नेगेटिव इंपैक्ट आएगा तो उसका मिटिगेशन कैसे करना है, ठीक है। और अगर किसी ने इसके रिगार्डिंग कुछ इश्यूज क्रिएट करे तो इसकी रिपोर्टिंग हो पाए प्रॉपर, पब्लिक हियरिंग हो पाए उसके रिगार्डिंग, ठीक है ना, इसका रिव्यू होता रहे एनवायरनमेंट के ऊपर क्या इंपैक्ट आ रहा है। फिर प्रॉपर हम इस चीज़ों को अगर फॉलो करेंगे ना, उसके बेसिस से हम इंश्योर क्या कर सकते हैं कि जो एनवायरनमेंट के ऊपर नेगेटिव इंपैक्ट आएगा वो अब ना आए। तो इस तरह का अगर हमारे पास होलिस्टिक प्लान होगा ना, ये सारा प्लान ही हमें इंश्योर कर पाएगा कि हम प्रॉपरली इस डायरेक्शन में वर्क कर पाएँ जहां पर जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स के कॉरस्पॉन्डिंग जो पॉजिटिव चीज़ें हैं उससे हम बेनिफिट्स रीप करें और जो नेगेटिव चीज़ें हैं उनसे हम उन चीज़ों को हम मिनिमाइज कर पाएँ फ्यूचर के अंदर। तो ये था आज का डिस्कशन। आई होप आपको तीनों के तीनों आर्टिकल अच्छे से समझ आए होंगे। इसी तरह से आप भी अपने एंड पे हार्डवर्क करते रहिए। Good bye and good luck.